Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि इंटरनेशनल ट्रिप के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं। वैसे तो ये वेरी करते हैं कि आपके डेस्टिनेशन क्या है, आप कहाँ ट्रैवल कर रहे हैं, आपकी नेशनैलिटी क्या है, उसके अकॉर्डिंगली डॉक्यूमेंट्स चेंज होते रहते हैं। बट मोस्ट कॉमनली यूज जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो हम आज के टॉपिक में डिस्कस करने वाले हैं। सो, हमारी लिस्ट में जो पहले नंबर पे आता है वो है पासपोर्ट। पासपोर्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है एंड प्राइमरी डॉक्यूमेंट्स हैं बाहर जाने के लिए, इंटरनेशनल ट्रिप के लिए। आपके पासपोर्ट पे at least two blank pages and six month की वैलिडिटी होनी चाहिए जब भी आप इंटरनेशनल ट्रिप पे जाएं। इसके बाद आता है दूसरे नंबर पे वीज़ा। वीज़ा भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, बट ये डिपेंड करता है कि आप कौन से नेशनल से बिलोंग करते हैं और कहाँ ट्रैवल कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज़ वीज़ा ऑन अराइवल भी देती हैं जिसमें वीज़ा की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तीसरे नंबर पे आता है आपका ट्रैवल आइटनरी। जब भी आप ट्रैवल करें तो मेक श्योर करें कि आप एक ट्रैवल आइटनरी बना के चलें ताकि एयरपोर्ट पे जब भी कोई मांगे तो आप उसे प्रेजेंट कर सकें। फोर्थ नंबर पे आता है बोर्डिंग पास। बहुत सारी इंटरनेशनल ट्रैवल में बोर्डिंग पास जो है बहुत सारी कंट्रीज़ में ऑनलाइन चेक इन हो जाता है, उस केस में आपको बोर्डिंग पास प्रेजेंट करना होता है। फिफ्थ नंबर पे आता है ट्रैवल इंश्योरेंस। ट्रैवल इंश्योरेंस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है और जब भी आप ट्रैवल करें तो ये लें, ये आपके सेफ्टी के लिए ही है। उसके बाद आता है ड्राइविंग लाइसेंस। अगर आप बाहर जाके गाड़ी चलाना चाहते हैं या रेंट पे लेना चाहते हैं या रेंट पे लेके चलाना चाहते हैं तो इसके लिए ड्राइविंग लाइसेंस लेना बहुत ही ज़रूरी है। आप चेक कर सकते हैं कि आप जिस डेस्टिनेशन पे जा रहे हैं वहाँ की ड्राइविंग लाइसेंस की रूल्स क्या है। उसके बाद आता है वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट। वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट एक इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स था, खास करके कोविड टाइम में। अभी बहुत सारी कंट्रीज़ मांगती हैं और बहुत सारी कंट्रीज़ को इसकी कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। फिर आता है, आप चाहें तो हेल्थ इंश्योरेंस भी ले सकते हैं अलग से, या आपके पास जो करंट हेल्थ इंश्योरेंस है वो भी कई केसेस में चल जाता है।
वैसे ये मैंडेटरी नहीं है, बट अगर आप लेके चलते हैं तो ये आपकी सेफ्टी के लिए और इन केस आपको कुछ हो जाता है तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। वैसे ट्रैवल इंश्योरेंस में सारा ही कवर्ड रहता है। फिर आता है करेंसी। आप लोकल करेंसी मतलब जिस कंट्री में आप जा रहे हैं वहाँ की करेंसी एक्सचेंज करवा लें या कोई मास्टर कार्ड या वीज़ा कार्ड लेके जाएँ ताकि आपको वहाँ ट्रैवल करने में इजी हो। एक चीज़ हमेशा याद रखें कि एक कार्ड बना के ले जाएँ जिसमें इमरजेंसी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन हो आपके, ताकि इन केस कुछ भी हुआ तो वो आपको कॉल करके बता सकें। ये सारी चीज़ें जो मैंने बताया है ये डिपेंड करता है कि आप कहाँ से कहाँ ट्रैवल कर रहे हैं और कौन से नेशनल है, कौन से कंट्री पे ट्रैवल कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंगली चेंज होता है। इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.